आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैट्स के मिस्ट्री फिजिक्स और बाईलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत विडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ एक स्लाइट को प्रोजेक्ट कर रहा है जो कि ना फाइफ हंड्रे टाइम्स जो है ना उसका इमेज है उससे बड़ा दिखाती है ठीक है और स्क्रीन जो बोला गया ने टैन सेंटीमीटर दूर है ठीक है और बोल रहा है इसके आगे क्वेश्चन में कि एस्जूम एक प्रोज स्क्रीन सेंटीमीटर क्लोजर अगर स्क्रीन को जो है ना दो सेंटीमीटर क्लोज मूव करें तो कितना डिस्टेंस से तो कितना डिस्टेंस से जो है ना में स्लाइट जो है मूव करना पड़ेगा आप टू आर्स यानि कि इस लेंस के तरफ या फिर लेंस से दूर कितना सें मतलब कि ताकि इमेज जो है ना फोकस्ट रहे स्क्रिन पे और पोल रहा है कि मेगनिफिकेशन उसका कितना होगा तो चलिए हम फाइंड करते हैं इस केस में तो सबसे पहले तो हमें क्या क्या दिया हुआ है लिखते हैं कि वी इक्वल टू यहां पे 10 cm दिया हुआ है वी मेगनिफिकेशन क्या होता है कि मेगनिफिकेशन होता है माइनस वी अपॉन यू एक्वल टू है अपॉन होता है ठीक है इक्वल टू फाइफ हंड्रेड दिया हुआ है तो यहां पे माइनस वी हम इपॉन यू एक्वल टू फाइफ हंड्रेड हम लोग कह सकते हैं और यहां से आजता है u equal to minus v upon 500 अब यहां अगर v का value रखें तो हमारा आजता है minus 10 upon 500 cm equal to minus 2.0 cm हमारा यू आ जाता है तो हम यह ध्यांद रखेंगे पात यू है हमारा minus 2.0 cm ठीक है इसके आगे हम बोलता है इसके अगर अगर हम लेंस फर्मूला लगाए लेंस फर्मूला क्या होता है लेंस फर्मूला होता है वन अपन वी-1 upon यू एक वाल टू वन अपन एफ वैर वी इज क्या है पोजिशन ओफ इमेज पोजिशन ओब्जेक्ट इस यू और फोकल लेंथ है ठीक है अब यहां पे हम पूट करते हैं वन अपन एफ एक वाल टो जाता है वन अपन वी-1 upon यू जो की हो जाएगा वन अपन फी जो है कितना है टैन यहां पर हमें लोग एक हम एक चीत गलती कर दिया है कि यह जो हैं टैन सेंटीमीटर में नहीं है यह मीटर में है ठीक है तो यहां पे बहुत ज्छी ज्यादा ध्यान रखेंगे हम यूनिट का तो य यूनिट के चाहिए सैंटी मीटर में ठीक है यह खास तर्समें लोगो ध्यान रखएंगे है actually कि हुआप सब्सक्राइब और है कि इसक्रीन जो है न अब बोल रहा है इसक्रीन को 2 Meter close लेते आगए अगर 2 Meter को स्क्रीन क्लोज ले जाएंगे तो वी कितना हो जाइगा वी इक्वल टू 8 Meter हो जाएगा क्योंकि यहां पर इस्क्रीन जुआ ना स्क्रीन को 2 Meter क्लोज ले गाए है ठीक है तो वी इक्वल दो मारा हो गया 8 meter अब कितना अब बोलता है कि कितना जो है हमें मूब करना पड़ेगा what distance should the slide to be moved towards और अभी from the lens कितना मूब करना पड़ेगा तो यानि कि object कितना हमें कितना होगा तो object हम यूदेस मानते हैं यह हमें निकालना यह ठीक है तो चलिए हम निकालते हैं कितना मूफ कर देंगे तो 1 अपान वी माईनस 1 अपान यू डैस इक्वल टू 1 अपान एफ एक बार फीर हम लोग लेंस फर्मूला का यूज करते हैं और हम चलिए करने कोशिच करते हैं तो यहां पर one upon u dash equal to kya हो जाएगा one upon v minus one upon f जो कि है one upon v कितना है हमारे पास one upon v है one upon eight meter ठीक है यहां पर minus one upon ten meter minus one upon two centimeter ठीक है और यहां से अगर यूदेस निकाले वन अपन यूदेस ठीक है तो निकल जाएगा वन अपन 40 मीटर माइनस वन अपन 2 सेंटी मीटर अब यहाँ थोड़ा सा मैथमेटिक्स का यूज करें के यूदेस एकवल तो इसको सेंटी मीटर हम बदल लेते हैं तो यहाँ पर 4000 सेंटी मीटर माइनस वन अपन 2 सेंटी मीटर अगर हम मैथमेटिक्स का यूज कियें तो यहाँ पर यूदेस एकवल तो यह बाहर निकाल रहे हैं माइनस वन अपन 2 सेंटी मीटर बाहर निकाल रहे है तो हमारा अंदर में क्या हो गया अंदर में हो जाता है हमारा 1-1 upon 2000 आ जाता है ठीक है और अब यहां तो अगर यू डेस निकालेंगे कुछिस करें तो 2 cm माइनस साइं के साथ इसका इन्वर्स करना पड़ेगा इसका इन्वर्स कीई इसका इन्वर्स करना पड़ेगा अब यहां पर क्या हो जाएगा यू डेस एक्वल टू- गॉ- का 2 cm अगर यहां पर पावर माइनस वन है तो हम इसको लेख सकते हैं 1 प्लस वन अपान 2000 लिख सकते हैं ठीक है हैं और यू डiais equal to minus two point zero centimeter minus one upon one thousand ं ठीक है सेंटीमेटर इसको यहाँ पिलाइ किए और इसको यहाँ पिलाइ किए तो हमारे पास आगया minus two point zero centimeter minus one point thousand centimeter ठीक है अब देखिए पहले मारा यू डास हमारा पहले कितना था पहले केस में minus two पे था यहाँ पर देख रहे हैं U equal to minus two two point zero centimeter पर ता और यहां पर कितना आ गया पहले हमारा यू था कितना पर minus two point zero centimeter पर था अब कितना हो गया यू डेस में minus two point zero centimeter minus one upon thousand centimeter पर आ गया तो हमें move कितना करना पड़ा move करना पड़ा only one upon thousand centimeter minus sign के साथ ता इसे kya minus threatening बतता है कि हमें slide करना पड़ेगा away from the away from the lens ठीक है हुआ मूप करना पड़ेगा away from the lens इलाओ आ पंपन पॉजेंट सेंटीमितर अवे पर उन्हें मूप करना पड़ेगा एंसा कितना मूप करना पड़ेगा तो one upon Ontario सेंटिमीटर ठीक है समझें आपलो क्लासिक्स स्टुएल से लेके नीट आईटी जे ही मेंज और एडवान्स के लेवल तक 10 मिलियन से जाधा स्टुडेंट्स का भरोसा आज जी डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स आच चारसो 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 पर